नमस्कार। Realme ने भारतीय बाज़ार में सबसे सस्ता 5G स्मार्टफोन लांच किया है और Realme द्वारा लांच किए गए इस स्मार्टफोन की कीमत भारतीय बाज़ार में सबसे सस्ते 5G फ़ोन की बताई जा रही है। स्मार्टफोन निर्माता कंपनी Realme ने भारतीय मार्केट में अपनी नार्जो 30 सीरीज को लांच किया है। इस सीरीज के तहत Realme ने दो स्मार्टफोन Narzo 30 Pro और Narzo 30A को लांच किया है। Realme Narzo 30 Pro को भारतीय बाजार का सबसे सस्ता 5G स्मार्टफोन बताया जा रहा है। अब बात करते हैं हम Realme Narzo 30 सीरीज की कीमत की, तो Narzo 30 Pro 5G के छः चौंसठ स्टोरेज वेरिएंट को भारत में सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में लांच किए है। वही इस स्मार्टफोन के दूसरे वेरिएंट यानी आठ एक सौ अट्ठाईस स्टोरेज वेरिएंट की कीमत करीब उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है और इस स्मार्टफोन की पहली सेल चार मार्च से होगी। वही हम बात करें Narzo 30A की कीमत की, तो इसके बेस्ट वेरिएंट तीन बत्तीस स्टोरेज वेरिएंट को आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में लांच किए है। वही इसके चार चौंसठ स्टोरेज वेरिएंट की कीमत नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की गई है और इसकी पहली सेल पाँच मार्च से होगी। अब बात करते हैं हम Realme Narzo 30 Pro 5G के फीचर्स की, तो इसमें 6.5 इंच की फुल एच डी डिस्प्ले दी गई है। Realme का यह स्मार्टफोन Android 10 based Realme UI पर रन करता है। इसके यदि ऑक्टा कोर प्रोसेसर की यदि हम बात करें तो इसमें MediaTek Dimensity 800 U processor दिया गया है। सिक्योरिटी के लिए इसमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। Realme Narzo 30 Pro 5G को पावर देने के लिए फाइव थाउजेंड थाउजेंड एम एच की बैटरी दी गई है। यदि हम Realme की इस 5G स्मार्टफोन के कैमरा सेटअप की बात करें तो इसमें आपको प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का है, जबकि इसके अलावा 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड एंगल है और 2 मेगापिक्सल माइक्रो कैमरा है। वही सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए फ्रंट कैमरा की बात करें तो 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। अब बात करते हैं Realme Narzo 30A के फीचर्स के बारे में, तो इसमें 6.7 इंच की एच डी डिस्प्ले दी गई है। Realme का यह स्मार्टफोन Android 10 बेस्ड Realme UI पर रन करता है। इसके ऑक्टा कोर प्रोसेसर की बात करते हैं तो इसे MediaTek Helio G85 processor मौजूद है। वही यदि हम इस मोबाइल के कैमरे की बात करते हैं तो इसमें 13 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर कैमरा दिया गया है। इसके अलावा सेल्फी कैमरा इसमें 8 मेगापिक्सल का मौजूद है। इस फ़ोन को पावर देने के लिए इसमें सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी लगी है और 18 वाट फास्ट चार्जिंग और रिवर्स चार्जिंग को सपोर्ट भी करती है। तो ये Realme ने भारतीय बाज़ार में दो वेरिएंट लांच किए, जिसे भारतीय बाज़ार का सबसे सस्ता 5G स्मार्टफोन माना जा रहा है। ऐसी तमाम देश दुनिया खबर देखने के लिए Namaste INDIA चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहे Namaste INDIA परिवार के साथ।